एक दिन दरबार की कार्यवाही के मध्य बादशाह अकबर को मसखरी सूझी और उन्होंने बीरबल के मजे लेने के लिए सवाल पूछा, बीरबल, ये तो बताओ कि हथेली पर बाल क्यों नहीं उगते? सवाल सुनकर बीरबल समझ गया कि आज बादशाह मजाक में मूड में है। हाजिर जवाब बीरबल का फौरन कोई जवाब न आता देख अकबर बोले, क्यों बीरबल, हर सवाल का जवाब तो तुम तपाक से दे देते हो, आज क्या हुआ? कुछ नहीं जहांपनाह, मैं बस ये सोच रहा था कि कसकी हथेली पर। बीरबल ने शांति से पूछा, हमारी हथेली पर? बीरबल अकबर अपनी हथेली दिखाते हुए बोले, हुजूर, आपकी हथेली पर बाल कैसे उगेंगे? आप दिन भर अपने हाथों से उपहार वितरित करते रहते हैं, लगातार घर्षण के कारण आपकी हथेली में बाल उगना नामुमकिन है। बीरबल ने जवाब दिया, चलो मान लेते हैं, लेकिन तुम्हारी हथेली पर भी तो बाल नहीं है, ऐसा क्यों? अकबर आसानी से कहाँ मानने वाले थे। उन्होंने तुरंत दूसरा सवाल कर दिया। ये सुनकर दरबारियों के भी कान खड़े हो गए। उन्हें लगने लगा कि बीरबल इसका जवाब नहीं दे पाएगा, लेकिन बीरबल का जवाब तैयार था, हुजूर, मैं हमेशा आपसे इनाम लेता रहता हूँ, इसलिए मेरी हथेली पर भी बाल नहीं है। अकबर इस जवाब से प्रभावित तो हुए, लेकिन उनका मन किसी भी तरह बीरबल को निरुत्तर करने का था, इसलिए उन्होंने तीसरा सवाल दागा, चलो ये तो हुई हमारी और तुम्हारी बात, लेकिन इन दरबारियों का क्या? ये तो हमसे हमेशा इनाम नहीं लेते, ऐसे में इनकी हथेलियों पर बाल क्यों नहीं है? इस सवाल पर दरबारियों को लगा कि अब बीरबल फंस गया, लेकिन बीरबल यूं ही अपनी वाक्पटुता के लिए प्रसिद्ध नहीं था। वह झट से बोला, जहांपनाह, आप इनाम देते रहते हैं और मैं इनाम लेता रहता हूँ। ये देख सभी दरबारी जलन में हाथ मलते रह जाते हैं, इसलिए इनकी हथेली पर बाल नहीं है। ये सुनना था कि अकबर ठहाका लगा उठे। उधर दरबारियों के सिर शर्म से झुक गए।